इंडियन बॉक्स ऑफिस पर एक बार फिर से साउथ की 10 मोस्ट अवेटेड फिल्में हंगामा मचाने आ रही है। आज हम उन्हीं 10 फिल्मों की लिस्ट आपके लिए लेकर आए हैं। इस 10 साउथ इंडियन फिल्मों का दर्शकों को बड़ी बेसब्री से इंतजार है। पिछले कुछ सालों से इंडियन बॉक्स पर साउथ की फिल्मों का जलवा हमें लगातार देखने को मिल रहा है। पैन इंडिया रिलीज पर साउथ की फिल्मों ने देश भर में खूब कमाई की और एक बार से south film industry box office पर हंगामा मचाने को तैयार हैं। एक नंबर पर है प्रभास की सालार। सालार प्रभास की मोस्ट अवेटेड एक एक्शन फिल्म है, जिसका लेखन और निर्देशन प्रशांत नील ने किया है। होम्बले फिल्म्स के तहत विजय किरागंदूर द्वारा निर्मित फिल्म को तेलुगु और कन्नड़ भाषाओं में एक साथ शूट किया गया है। इसमें प्रभास के अलावा पृथ्वीराज सुकुमारन, श्रुति हासन, जगपति बाबू अहम भूमिकाओं में हैं। फिल्म की घोषणा दिसंबर 2020 में की गई थी और 28 सितंबर 2023 तक इसकी रिलीज होने की संभावनाएं हैं। दूसरे नंबर पर प्रभास की ही फिल्म project k project k Prabhas की दूसरी मोस्ट अवेटेड फिल्म है, जो नाग अश्विन द्वारा लिखित और निर्देशित है। इसका निर्माण वैजयंती मूवीज के तहत सी अस्वानी दत्त ने किया है। फिल्म में प्रभास के अलावा अमिताभ बच्चन, कमल हासन, दीपिका पादुकोण, दिशा पटानी और पासुप्ती जैसे कलाकार शामिल हैं। यह फिल्म 12 जनवरी 2024 को रिलीज होने वाली है। तीसरे नंबर पर है जूनियर एनटीआर की देवरा। यह एक आगामी तेलुगु फिल्म है जो 5 अप्रैल 2024 को रिलीज होने वाली है। फिल्म का निर्देशन शिव कोराटाला ने किया है और इसमें जूनियर एनटीआर, जाह्नवी कपूर, सैफ अली खान और प्रकाश राज मुख्य किरदार निभाएंगे।
चौथी नंबर पर है धनुष की कैप्टन मिलर। यह एक तमिल एक्शन एडवेंचर फिल्म है जो अरुण माथेस्वरन द्वारा लिखित और निर्देशित किया गया है। इसमें धनुष मुख्य भूमिका में है, जबकि शिव राजकुमार, सुदीप किशन, प्रियंका अरुण मोहन और जॉन कोकेन प्रमुख भूमिकाओं में हैं। फिल्म का निर्माण सत्य ज्योति फिल्म्स के तहत सेंथिल और अर्जुन त्यागराजन ने किया है। अभी तक इसकी रिलीज डेट सामने नहीं आई है। पांचवें नंबर पर है Allu अर्जुन की Pushpa two. Pushpa the rise के बाद Allu अर्जुन अब Pushpa 2 द रूल से बॉक्स ऑफिस हंगामा मचाने के लिए तैयार है। यह तेलुगु भाषा की एक्शन ड्रामा फिल्म है जिसे सुकुमार ने लिखा और निर्देशित किया है। यह फिल्म मुत्तमसेट्टी मीडिया और सुकुमार राइटिंग के सहयोग से माइथ्री मूवी मेकर्स द्वारा निर्मित की गई है। इस फिल्म में साई पल्लवी, फहद फासिल और रश्मिका मंदाना के साथ Allu अर्जुन मुख्य भूमिका में हैं। इस फिल्म के इस साल के अंत तक रिलीज होने की संभावनाएं हैं। छठे नंबर पर है रजनीकांत की जेलर। यह तमिल भाषा की एक्शन कॉमेडी फिल्म है जो नेल्सन द्वारा लिखित और निर्देशित है और सन पिक्चर्स के कलानिधि मारन द्वारा निर्मित है। इसमें रजनीकांत मुख्य भूमिका में है और जैकी श्रॉफ, शिवा राजकुमार, सुनील, राम्या कृष्णन, विनायकन, मिर्ना मेनन, तमन्ना और वसंत रवि सहायक भूमिकाओं में हैं। यह फिल्म इसी साल अगले महीने 10 अगस्त को रिलीज होने वाली है। सातवें नंबर पर है रामचरण की गेम चेंजर। यह एक तेलुगु भाषा की राजनीतिक एक्शन थ्रिलर फिल्म है जो एस शंकर द्वारा निर्देशित और कार्तिक सुब्बाराज द्वारा लिखित है। यह श्री वेंकटेश्वर क्रिएशंस के बैनर तले दिल राजू और शिरीष द्वारा निर्मित है, जिसमें रामचरण के साथ कियारा आडवाणी, अंजलि, एस जे सूर्या, जयराम, सुनील, श्रीकांत, समुथिरकानी और नासर भी नजर आने वाले हैं। इस मोस्ट अवेटेड फिल्म की भी रिलीज डेट अभी सामने नहीं आई है।
आठवें नंबर पर है Vijay devraconda की खुशी। यह शिव निर्वाण द्वारा लिखित और निर्देशित एक मोस्ट अवेटेड तेलुगु भाषा की रोमांटिक कॉमेडी फिल्म है। मिथ्री मूवी मेकर्स द्वारा निर्मित इस फिल्म में Vijay devraconda और सामंथा रूथ प्रभु हैं। यह फिल्म 1 सितंबर 2023 को रिलीज होने वाली है। ऋषभ शेट्टी की कांतारा 2। कांतारा के बाद ऋषभ शेट्टी अब कांतारा 2 लेकर आने वाले हैं। कांतारा 2 अप्रैल या मई 2024 में रिलीज होगी। खबरों की माने तो कांतारा 2 का बजट बढ़ा दिया गया है और फिल्म में अधिक कलाकार जोड़े जाएंगे और वे बड़े नाम हो सकते हैं, जो अपेक्षित है। दसवीं नंबर पर है किच्चा सुदीप की के 46 फीट। यह एक मोस्ट अवेटेड तमिल फिल्म है। फिल्म का निर्देशन विजय कार्तिकेय ने किया है और इसमें किच्चा सुदीप मुख्य किरदार में होंगे।